हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। इस वीडियो में हम जो B.A program के जो स्टूडेंट हैं 1st semester के, जिनका environmental science सब्जेक्ट है पर्यावरण विज्ञान, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हम सिर्फ ओनली क्वेश्चंस को ही नहीं डिस्कस कर रहे हैं, इसमें मैं आपको क्वेश्चन के विद आंसर भी एक्सप्लेनेशन दे रही हूँ कि आपको उसके आंसर में क्या लिखना होगा और किस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे हैं। ये हमारी क्लास सेकंड होएगी। इससे पहले मैंने आपको क्लास फर्स्ट करवाई है, उसमें मैंने आपको उसमें मैंने आपको क्वेश्चन एक करवाया था। अगर आपको ये क्वेश्चन की जो प्लेलिस्ट है वो नहीं मिल रही होगी तो आप है ना मुझ वो आपको ना मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेकआउट करना, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना इनको पिन कर रखा है, तो आप वहाँ से वहाँ पे मैंने फर्स्ट 1st semester EVS की प्लेलिस्ट बना रखी होगी, कुछ नाम इस टाइप से होगा, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर लेना, या तो चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना, ठीक है, आपको वहाँ से प्रोवाइड हो जाएंगी। अब इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्टली आप ये देख लीजिए कि आपका जो क्वेश्चन है वो किस टाइप से पूछा जाएगा। और हाँ, एक बात और, ये जो मैंने क्वेश्चन डिज़ाइन किए ना, ये मैंने इसी वे में डिज़ाइन किए ना कि जैसे कि आपकी यूनिट फर्स्ट हो गई तो यूनिट फर्स्ट में किस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, उसको मैंने सही से एनालाइज करके और उसके बाद उन क्वेश्चन को इन्वेंट किया है। वैसे आपसे जो यूनिट सेकंड हो गई तो इसमें आपके जो सिलेबस है, मतलब आपकी जो बुक है, उसमें कौन कौन से पॉइंट्स को कवर करते रहना है और किस टाइप से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इन सभी बातों को मैंने ध्यान में रखकर ही इन क्वेश्चन को बन-, बताया है आपको। और अगर आप, मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट कह रही हूँ, अगर आपने इन क्वेश्चन को कर लिया ना, जैसे जो मैं क्लासेस लेके आऊँगी क्लास थर्ड क्लास फोर्थ, आपने एक मतलब एक तरीके से आपने बुक का उस चैप्टर को पढ़ लिया इस टाइप से, क्योंकि मैंने इसमें ना हर एक पॉइंट को क्लियर किया है जिससे कि आपको प्रॉब्लम कोई सी भी ना आए। अगर किसी भी टाइप से क्वेश्चन पूछ लेता है तो कोई भी मतलब एक तरीके से आप बताने में सक्षम हो, इस टाइप से इन क्वेश्चन को डिज़ाइन किया गया है। तो आइए अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपका क्वेश्चन है कि पर्यावरण क्या है, पर्यावरण के मुख्य घटक तथा पर्यावरण के प्रकार का वर्णन करें। इसमें हम देखेंगे कि पर्यावरण क्या है, कि पर्यावरण का अर्थ क्या है, और फिर इसके मुख्य घटक को देखेंगे और उसके प्रकारों के बारे में जानेंगे। तो एक तरीके से इसमें आपको बहुत चीज़ें आपकी कवर हो जाएंगी। तो देखते हैं आप किस टाइप से मैं आपको इनमें कवर करवाती हूँ, आपको खुद ही पता चल जाएगा। जैसे कि पर्यावरण, पर्यावरण का वैसे तो जो क्वेश्चन मैंने आपको क्लास जो फर्स्ट थी ना, उसमें मैंने आपको जो पर्यावरण का अर्थ बताया था, सेम इसमें भी वही चीज़ है कि पर्यावरण का अर्थ क्या होता है, पर्याय प्लस आवरण, ये दो शब्दों से मिलकर पर्यावरण बना जाता है। अब जो परि का मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि वो जैसे इसमें लिख रखा है कि इसका अर्थ है शाब्दिक में बाहरी आवरण, अर्थात हमारे चारों ओर जो प्राकृतिक, भौतिक एवं सामाजिक है वही वास्तविक अर्थों में क्या है, पर्यावरण होता है। और इसी टाइप से जैसे हिंदी में इन दो, इनको दो शब्द में बांट कर किया गया है, परि प्लस आवरण, चारों तरफ का आवरण। उसी टाइप से सेम इंग्लिश में भी एनवायरनमेंट जो शब्द है, जो एनवायरनमेंट हम पर्यावरण को इंग्लिश में एनवायरनमेंट कहते हैं, तो एनवायरनमेंट शब्द को भी दो भागों में बांटा गया है, एक तो एनवायरनमेंट, वो सॉरी एनवायरनमेंट और दूसरा मेंट। ये जो मेंट वर्ड है उसको अलग कर दिया गया है। तो जो एनवायरनमेंट का मतलब होता है ना, इसका मतलब होता है एनसर्कल, इट मीन्स चारों तरफ मतलब घिरना।
और जो मेंट शब्द का मतलब होता है कि from all side, it means क्या करना, चारों तरफ से वो एक तरह घिरा होना, चारों ओर से घेरना, इसको हम पर्यावरण कहते हैं। अतएव पर्यावरण अथवा एनवायरनमेंट दोनों ही शब्दों का शाब्दिक अर्थ चारों ओर से घेरना, अतः पर्यावरण बाह्य आवरण का घोतक है। अब मैं आपको इजी लैंग्वेज में कहती हूँ, मतलब जो हमारे चारों तरफ का जो आवरण होता है, जो चारों तरफ का हमारा जो एरिया होता है, उसको एक तरीके से हम क्या कहते हैं, पर्यावरण कहते हैं। जो आपकी क्लास फर्स्ट है ना, उसमें मैंने आपको इसका बहुत अच्छे से एक्सप्लेन दे रखा है, क्योंकि उसमें हमने सिर्फ पर्यावरण का अर्थ, परिभाषाएँ, उनकी संरचना पर्यावरण की, और पर्यावरण क्यों महत्व है, पर्यावरण का अध्ययन करना क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, और पर्यावरण का मतलब एनवायरनमेंट का क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, और उसकी जो चुनौतियाँ हैं उन सब के बारे में मैंने आपको बताया है इसके अंदर, ठीक है। तो आइए हम इस वीडियो को, जैसे कि इसमें लिख रखा है कि वो है कि पर्यावरण के घटक के बारे में देखते हैं। अभी तो हमने क्या जाना था कि पर्यावरण क्या है, इसकी डेफिनेशन मैंने आपको दी थी। अब हम देखते हैं कि पर्यावरण के मुख्य घटक कौन-कौन से हैं, और फिर नेक्स्ट जो आपका होगा वो होगा कि पर्यावरण के प्रकार क्या हैं। तो जैसे कि इसमें लिख रखा है, ये थोड़ा ब्लैक आपका हो गया है प्रिंट, तो आप इसको नेगलेक्ट करना, कि पर्यावरण के घटक जैसे स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल। अब हम ये जो चार मंडल है ना, इन चारों मंडल को हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि जो पर्यावरण के घटक है इनमें ये चारों मंडल आते हैं। जैसे इसमें लिखा भी है कि परीक्षा उपयोगी दृष्टिकोण से पर्यावरण को चार भागों में बांटा गया है कि अगर हम जैसे एग्जामिनर के तौर से देखें तो इस इसको चार भागों में बांटा जाता है जो पर्यावरण है। अब कौन कौन से हैं, एक तो आपका लिथोस्फेयर हो गया, दूसरा आपका हाइड्रोस्फेयर, तीसरा आपका वायुमंडल और जिसको हम एटमॉस्फेयर कहते हैं इंग्लिश में, और जैवमंडल जिसे हम बायोस्फेयर कहते हैं, ठीक है। तो हम इनको एक एक करके बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, तो आप इसको देखना कि किस टाइप से इसका मतलब क्या होता है और इसके अंदर आपको क्या क्या पॉइंट्स लिखने हैं। बच्चों को ये तो पता होगा कि हाँ स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, बट अगर मैं आपको अभी मैं बोल दूँ कि आप इसके बारे में मतलब लिखें, अगर इन चारों मंडलों का एक्सप्लेन करो, तो आपके पास कुछ मान लो आठ दस लाइनें आपको लिखने आएंगी, इससे ज़्यादा नहीं लिख सकते। और इसके अंदर मैंने यही करा है ना कि आपको बहुत मतलब वास्ट लेवल पे मैंने आपको इसमें वो चीज़ें दे रखी हैं, आपको कंटेंट मैंने आपको लिख कर दिया है, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ जाता है, अगर आपसे चारों मंडलों के बारे में भी पूछा जाता है तभी भी आप लिख दें, अगर आपसे एक मंडल को भी अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए बोलता है तभी भी आप लिख सकते हैं। तो जैसे कि इसमें हम फर्स्ट पढ़ेंगे वायुमंडल को, ये थोड़ा ऊपर नीचे सीक्वेंस हो सकता है तो आप उसे थोड़ा वो करना। अब जैसे इसमें है वायुमंडल, तो वायुमंडल पृथ्वी पर एक सुरक्षा कवच का निर्माण करता है। वायुमंडल जो हमारे चारों तरफ का जो रहता है, जैसे कि आपने देख रखा है कि जो अगर हम जो फर्स्ट ऊपर ऊपर चढ़ जाते रहते हैं तो जो हमारी फर्स्ट लेयर होती है, जिस जिसे सबसे न्यूनतम जो परत होती है वो क्षोभ मंडल है, तो उसी के अंदर इसी को हमने वायुमंडल के अंदर रख रखा है, ठीक है। क्षोभ मंडल हमारे जीवित रहने के लिए एकमात्र जरूरी गर्म हिस्सा है। It means जो इंसान रहता है वो क्षोभ मंडल के अंदर रहता है। आप जानते हैं कि जो हमारी वायुमंडल है उसको चार भागों में बांटा गया है, जैसे क्षोभ मंडल हो जाता है, चार नहीं कोई पांच, मतलब मैं नाम आपको बोल देती हूँ, आप देख लेना, ठीक है। क्षोभ मंडल, फिर आपका आ जाता है सप्ताप मंडल, ठीक है। फिर ऐसे ही आपका आ जाता है आयन मंडल, तो ये मंडल सब, ये सब आ जाते हैं ना, बाह्य मंडल, ये सब आ जाते हैं आपके पांच मंडल कुछ इस टाइप से। तो इनको इसी टाइप से बांटा गया। और जो क्षोभ मंडल है इसके अंदर ही हम क्या रहता है, एक तरीके से कोई भी व्यक्ति का जीवित रहने के लिए एकमात्र जरूरी गर्म हिस्सा होता है ये, जो केवल बारह किलोमीटर घना है। और समताप मंडल जो है पचास किलोमीटर घना है। इट मीन जो इसकी ऊंचाई एक तरीके से देखा जाए तो ये बारह किलोमीटर कुछ इस टाइप से उसमें फैला हुआ है। दूसरा जो है पचास किलोमीटर के हिसाब से मतलब वो है। और सल्फेट की एक परत इसमें शामिल होती है जो आपका समताप मंडल है, जो बारिश होने के लिए महत्वपूर्ण है। इट मीन जो भी मौसम संबंधी जो घटनाएं होती हैं, आपने देख रखा होगा कोई भी जो बारिश होती है या फिर जो ये चीज़ें होती हैं, वर्षा या जो गर्म हवाएं चलती हैं, मतलब कुछ भी इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं, ओले पड़ते हैं, बर्फ़ पड़ता है, तो ये सब किस मंडल में होता है? ये आपके क्षोभ मंडल के अंदर होता है। और आपने ज़रूर ये बातें सुन रखी होंगी कि जो हमारा जो एरोप्लेन होते हैं, आ, ये तो बहुत छोटी छोटी क्लास में भी आपने इनको अच्छे से पढ़ रखा होगा, एट्थ नाइन्थ क्लास में भी, एट्थ और सेवन्थ क्लास में भी, जो ज्योग्राफी की बुक में, कि जो एरोप्लेन होते हैं वो हमारे सप्ताह मंडल में ही उड़ाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ऐसी कोई भी मौसम संबंधी घटनाएं नहीं होती, समझ रहे हो? जो भी मौसम से संबंधित जो भी मतलब हवा तेज चलती है, थोड़ा मतलब बारिश होती है, वर्षा होती है, धूप होती है, ये सब हमारी जितनी भी मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं ये हमारी किसमें होती हैं? क्षोभ मंडल के अंदर होती है। और समताप मंडल में ऐसा कुछ नहीं होता। तो इसलिए जो वहाँ पे एरोप्लेन चलाने के लिए ना वो वातावरण जो होता है वो बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा होता है। तो इसलिए उस समताप मंडल में ही क्या आपको देखने को मिलती है, एरोप्लेन चलाने देखने को मिलते होंगे। इसमें ओजोन परत भी शामिल होती है, जिसे हम किसे क्या कहते हैं, ओ थ्री भी बोलते हैं। जो ओ टू होता है वो आपका ऑक्सीजन का प्रतीक होता है, परंतु जो ओ थ्री होता है ना आपका, वो आपका ओजोन परत का एक तरीके से प्रतीक है, जो पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट प्रकाश को क्या करती है, अवशोषित करती है। जैसे कि आप जानते हैं जो हमारी पराबैंगनी जो किरणें हैं वो कैसी होती है, हमारी हमारे लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है। उससे क्या हो जाता है कि स्किन कैंसर होने की संभावनाएँ होती है, अगर वो क्या हो जाए लोगों पे पड़ने लग जाए तो। इसलिए वो क्या करती है, जो ओजोन लेयर है वो प्रोटेक्ट करती है हमें पराबैंगनी किरणों से, जिसके कारण पृथ्वी पर कैंसर रोग फैलता है। और इसके बगैर पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेयर है। और आप देखते हैं कि हर मतलब जो ओजोन लेयर को बचाने के लिए बहुत सी क्या कर चलाती है सरकार, कार्यक्रम चलाती है। तो यही है कि इसके बारे में लोगों को क्या किया जाए, अवेयर भी किया जाए कि जो वो है ओजोन परत है वो क्या है, वो खतरे में है, उसमें बहुत बड़ा होल भी बोलते हैं लोग, देखा जा रहा है। तो यही है। अब इसके अंदर आपको वायुमंडल में आप देख सकते हैं कि आप इसके अंदर क्या क्या नहीं लिख सकते। जो मैंने ये चीज़ लिखी है ना, ये वायुमंडल का ही हिस्सा है। अगर आप किसी को समझाएंगे तो ये सारी चीज़ें आपको इनके अंदर इंक्लूड करनी होंगी। तो इसलिए तो कहते हैं कि जैसे आप देखते हैं कॉलेज में, ये तो नहीं है ना कि स्कूल की तरह आपको पाँच मार्क्स का क्वेश्चन लिखना है, थ्री मार्क्स का लिखना है, या फाइव मार्क्स का, या टू मार्क्स का, इस टाइप से आपको इसमें ट्वेंटी मार्क्स का एक क्वेश्चन देते हैं। तो कुछ वैल्यू तो रखेगा ना आप उसको, उसके अंदर कुछ तो कंटेंट, वैल्यूएबल कंटेंट तो लिखना होगा, तभी आपको मार्क्स मिलेंगे। ऐसे तो नहीं कि आप जो मर्जी लिख के आ जाओ ना आपको मार्क्स गेन हो जाए। तो इसलिए तो इसलिए मेरी यही कोशिश थी कि मैं इस बार आपको थोड़े क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के हमें आपको वीडियोस प्रोवाइड करवाऊँ, ठीक है। तो यदि ये इसमें यही लिख रखा है कि ये बहुत ज़्यादा मतलब जीवन संभव नहीं है अगर ओजोन लेयर ना हो, क्योंकि इससे फिर कैंसर रोग फैल जाएगा। और यह एक जटिल गतिशील प्रणाली है। यदि इसकी प्रणाली बाधित होती है तो यह पूरी मानव जाति को प्रभावित करती है। और हवा के प्रमुख प्रदूषक औद्योगिक इकाइयों द्वारा निर्मित होते हैं, जो हवा में कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और जहरीली धुएँ के रूप में विभिन्न प्रकार की गैसें छोड़ते हैं। और ये इन सब चीज़ों से क्या होता है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है इससे। जो भी हमारे पॉल्यूशन होते हैं उसका इफेक्ट भी तो उससे पे पड़ता है ना, ओजोन लेयर पे। तो यही बात कही गई है इसके अंदर। और कार्बन डाइऑक्साइड का बिल्डिप, जिसे हम वायुमंडल में ग्रीन हाउस प्रभाव के रूप में जाना जाता है, मतलब कि जो कार्बन वो बढ़ता है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ता है, आपकी जो सी ओ टू है, तो उसको हमने ग्रीन हाउस प्रभाव के रूप में उसको हम जानते हैं, उसका नाम एक तरीके से रख देते हैं। वर्तमान में उसको ग्लोबल वार्मिंग में अग्रणी भूमिका निभाता है। इट मीन्स अगर ग्रीन जो वो है इसका ज़्यादा इफेक्ट होगा, मतलब जब सी ओ टू ज़्यादा बढ़ेगी तो उससे क्या होगी, हमारी जो ग्लोबल वार्मिंग है, गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाती है। तभी तो कहते हैं कि जो पेड़ पौधे उनको ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए। क्यों? क्यों? क्योंकि ना जो पेड़ पौधे होते हैं ना, वो क्या करते हैं, वो जो सी ओ टू होती है ना उसको क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं, और जो ओ टू होती है उसको रिलीज़ करते हैं। तो इस कारण से क्या होता है ना कि जो पृथ्वी पर जो सी ओ टू की मात्रा होती है ना, वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और जब सी ओ टू की मात्रा जब कम होगी तो उससे क्या होगा, जो ग्लोबल वार्मिंग होगी वो भी कम होने लग जाएगी। तो इसलिए कहा जाता है कि जो पेड़ पौधों को ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए, जिससे क्या हो, जो पृथ्वी का जो तापमान है वो क्या हो रहा है, बराबर रहे। ऐसे ही जो धुंध है, अब जो स्मोक है, तो वो जीवाश्म ईंधन के दहन से भी हवा में छोड़े गए कणों की मात्रा बढ़ जाती है। जब हम क्या करते हैं, लकड़ियाँ जलाते हैं, तो लकड़ियों के जलाने से जो धुआँ निकलता है तो उससे भी क्या होता है, वायु प्रदूषण होता है। और वायु प्रदूषण में क्या मतलब इसके दहन से क्या होने लग जाता है, हवा में बहुत ज़्यादा वायु प्रदूषण की मात्रा बढ़ जाती है। और इन सभी प्रदूषकों के उच्च स्तर की उपस्थिति दृश्यता में भी कमी का कारण बनती है, विशेषकर कि ठंड के मौसम में। आपने देख रखा होगा कि फॉग होती है ठंडियों में, जो आपने वो सुबह सुबह उठते होंगे और जब बाहर निकलते होंगे तो आपको दूर का नज़ारा बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता होगा। तो वो क्या होती है, उसी को हमने धुंध कहते हैं। और वही चीज़ क्या हो जाती है, वो एक तरीके से वायु प्रदूषण होता है। तो यही बात है ना कही गई है कि इसे धुंध के रूप में जाना जाता है और यह वायु प्रदूषण का एक जी, एक जीता जागता संकेत होता है। तो यही है कि जो इसी कारण से जो स्कूल में भी आपने सुन रखा होगा कि बच्चों की जो छुट्टियाँ दे दी जाती है, क्यों? क्योंकि ठंड में बहुत ज़्यादा मतलब पोल्यूशन बढ़ जाता है, क्योंकि लोग क्या करते हैं, आग जलाते हैं, लकड़ियाँ जलाते हैं ना, आग जला के ठंड से दूर भागने के लिए। तो इसके कारण इस टाइम पे बहुत ज़्यादा क्या होने लग जाता है, फॉग इकट्ठा होने लग जाता है, मतलब वायु में प्रदूषण की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाती है। तो यही था। तो आपने देखा कि किस टाइप से जो हमें वायुमंडल है इसको हमने इतना अच्छे से एक्सप्लेन किया, और ये आपके पर्यावरण के घटक को हमने एक जो है घटक आपका इसको हमने बता दिया कि क्या है। अब हम देखते हैं जलमंडल, ठीक है। अब इसके बारे में हम देखते हैं। ये थोड़ी सीक्वेंस है ना, थोड़ा रॉन्ग हो गया तो आप इसको इग्नोर करना।
जैसे कि आपका जलमंडल। अब जलमंडल जैसे कि इसके नेम से ही पता चल रहा है कि जल मतलब जल जिसमें है मतलब जल जहाँ पे है, तो यही है ना कि जलमंडल पृथ्वी की दो तिहाई हिस्से को कवर करता है। कि आपने ज़रूर जानते हैं कि जो हमारी पृथ्वी, अगर पृथ्वी को देखेंगे तो वो बहुत ज़्यादा नीली है। क्यों है? क्योंकि जो पृथ्वी पर दो तिहाई क्या है, दो तिहाई हिस्से पर जल की मात्रा देखी जाती है, मतलब जल है वहाँ पर, परंतु वो पीने लायक जल नहीं है। इसलिए बोलते हैं कि कैसा है कि जल का एक तरीके से बचाना चाहिए, जल ही जीवन है, जल की मतलब जल की क्या करनी चाहिए, उसको बचत करनी चाहिए, इट मीन्स उसको वेस्ट नहीं करना चाहिए। और जलमंडल का एक प्रमुख हिस्सा सागर का समुद्री पारिस्थितिक तंत्र है। जैसे कि मैंने आपको बोला कि जो वो जल होता है पृथ्वी के दो तिहाई हिस्से पर अधिक से अधिक जल, वो कैसा है, वो समुद्री जल है, खारा जल है, जिसे हम लोकल लैंग्वेज में क्या कहते हैं, खारा पानी, ठीक है। जबकि केवल एक छोटे हिस्से में ताज़ा पानी होता है। इट मीन्स बहुत कम मात्रा में क्या है, ताज़ा पानी प्रोवाइड है। आपको अगर देखा जाए ना तो उतनी बड़ी मतलब पृथ्वी पर अगर देखा जाए पचहत्तर परसेंट बोला जाता है कि पानी पानी है, परंतु वो पानी है कैसा, वो हमारे पीने योग्य नहीं है, वो हमारे शरीर के लिए कैसा है, हार्मफुल है, उसको हमारी जो शरीर है वो क्या नहीं कर सकती, डाइजेस्ट नहीं कर सकती। तो इसलिए जो कहा जाता है कि जो पीने योग्य जो जल है वो बहुत ज़्यादा कम है, मतलब एक बहुत छोटे हिस्से में है। और नदियों, झीलों और ग्लेशियर में ताज़ा पानी हमेशा वाष्पीकरण और वर्षा की एक प्रक्रिया से क्या होती है, नवीकृत हो जाता है। जैसे कि आप जानते हैं कि जो नदियों का पानी होता है, जब झील हो गई, इसका पानी होता है वो हमेशा नवीकृत होता रहता है, मतलब नया आता रहता है। क्यों? क्योंकि जब झील में न और नदियों में जो पानी होता है तो वो वाष्पीकरण करता है, मतलब जो सूरज होता है उसको क्या कर लेता है, वाष्पोत्सर्जन करने लग जाता है। और वाष्पोत्सर्जन करके वो पानी क्या होने लग जाता है, वो सूखता रहता है, और सूख के क्या होने लगता है, बादल में परिवर्तित हो जाता है। और जब बादल में बादल में क्या होने लग जाता है, संघनता की जो मात्रा होती है वो बढ़ जाती है, तो फिर वर्षा होती है, और फिर वर्षा होती है तो वो वापस वह वर्षा का जल होता है वो किसमें चला जाता है, झील के अंदर चला जाता है। तो इस टाइप से ये कैसा होता रहता है, इसका पानी हमेशा क्या होता रहता है, ये प्रक्रिया हमेशा उसको क्या करती रहती है, नवीकृत हो जाता है जो उसका पानी होता है नदियों, झीलों, ग्लेशियरों का। इसमें से कुछ ताज़ा पानी भूमिगत जलवायु स्तर में भी निहित होता है। इट मीन्स अगर ज़मीन के नीचे बिल्कुल बहुत नीचे जाए ना तो वहाँ पे भी हमें बहुत ज़्यादा मतलब ताज़ा जल मिलता है। मतलब कैसा, वहाँ पे भी बिल्कुल साफ़ पानी होता है, इट मीन्स पीने योग्य। ये नहीं कि ज़रूरी नहीं है अगर आपने सोचा कि हाँ थोड़ी खुदाई करके देखी जाए तो आपने ज़रूर नल के बारे में भी सुन रखा होगा कि नल जो हैंडपम्प होते हैं गाँव में आपने अधिकतर देखा होगा कि वहाँ पर हमने देखा होगा कि कैसा पानी होता है, थोड़ा खारा पानी होता है। परंतु अगर वो बहुत नीचे निचले स्तर पे जाएँ, मतलब बहुत भूमिगत तरी उस पर जाएँ, तो वहाँ पे बहुत साफ़ पानी भी मिलता है। इट मीन्स पीने योग्य वो आपका पानी होगा इस टाइप से। तो इसने यही बात करें ना कि कुछ हिस्सा कहाँ पे प्रोवाइड है आपको, एक तरीके से भूमिगत जलवायु स्तर में निहित होता है। और वनों की कटाई जैसे मानवीय गतिविधियाँ जलमंडल में गंभीर परिवर्तन अथवा संकट पैदा करती है।
जैसे कि जो वनों की कटाई होती जा रही है, जो लोग हैं अपनी अपनी सुविधाओं के लिए वनों की कटाई करते हैं, या फिर जो फैक्ट्रियाँ लगी रहती है तो उससे निकलने वाला जो मतलब कारखानों से निकलने वाला जो रसायन होता है वो जाके जलों में मिलता है। तो ये क्या हो रहा है, ये बहुत ज़्यादा वो है संकट, क्या कर रहा है, गंभीर संकट पैदा कर रहा है जल, उसके लिए, जलमंडल के लिए। तो इसलिए यही कहा गया है ना कि जो मानवीय गतिविधियाँ हैं वो कैसी होती हैं, मानवीय गतिविधियों के कारण जो जलमंडल है वो गंभीर उसमें परिवर्तन आ रहा है, उसमें संकट पैदा करती है। जब एक बार वनस्पति भी, वनस्पति की भू, भूमि परत निकल जाती है तो बारिश के कारण मिट्टी समुद्र में बह चली जाती है। It mean जब वनस्पति है, जब जैसे घर बनाने के लिए वनों की कटाई की जाती है तो जब वन निकल जाते हैं तो वहाँ की जो मिट्टी होती है, अगर बारिश हुई तो वहाँ की मिट्टी क्या हो जाएगी, बहने लग जाएगी, और वो बहकर क्या हो जाएगी, मतलब कि समुद्र में चली जाएगी। तो इससे क्या होगा, जल, जल ही तो खराब होगा ना, आपका जो पानी है वो खराब होगा। तो एक तरीके से ये जलमंडल के लिए क्या है, घातक है। और इसी प्रकार उद्योग और सीवेज से रसायन नदियों और समुद्रों में बह, बहने या फैलने लगते हैं। तो आपने देख लिया कि आपको जलमंडल में किस टाइप से आपको पॉइंट को एक्सप्लेन करना है उसको, तो इसके बारे में ना आपको अच्छे से बता दिया। ऐसे आपको एक कैलिफॉर्म मतलब इसी में मानव आंतों में पाया जाने वाला एक बैक्टीरिया का समूह होता है जिसकी पानी में क्या होती है, उपस्थिति सूक्ष्म जीवों रोगों को जन्म देने का कारण बनती है। तो यही है कि एक तरीके से ये क्या करती है, आ, वो करती है, रोगों को जन्म देने का कारण बनती है। जो कोलीफॉर्म है ये क्या पाया जाता है, पानी में पाया जाता है, एक तरीके से पानी में उपस्थित छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं। तो यही बात कही है जो मानव आंतों में पाया जाने वाला एक बैक्टीरिया समूह है। ये अगर देखा जाए तो जो मतलब कि वो हो जाता है डायरिया वायरिया, तो बोला जाता है कि इसी इस जो आंतों में ही तो उसके वो हो जाता है ना, टाइफाइड, सॉरी गलत मैंने बोला, टाइफाइड में क्या होता है, हमारी आंतों पे ही बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। तो वो क्या है, जो गंदा पानी पी लेते हैं जो लोग, तो उसके कारण क्या हो जाता है, ये जो वो है आपका टाइफाइड हो जाता है लोगों को। तो यही चीज़ें उसके अंदर ये सूक्ष्म जीव क्या होता है, बैक्टीरिया होता है, जिस कारण ये चीज़ें होती है। तो इसके अंदर यही चीज़ है ना, इसमें आपको जलमंडल अगर बताना है तो जलमंडल में जो जल किस जल का कितने तिहाई हिस्से पे मतलब भाग है पृथ्वी पर, फिर जल कहाँ कहाँ से होता है, जल जो नदियाँ हैं उसमें जल जो होता है नवीकृत होता है, मतलब इस टाइप से आपको इसको एक्सप्लेन करके लिखना है। अगर आप चाहें तो इसको पॉइंट में भी एक्सप्लेन करके पेपर में लिख सकते हैं। पॉइंट में लिखेंगे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि आप इसको अच्छे से और बढ़ा चढ़ा कर भी बातों को लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका स्थलमंडल। अब स्थलमंडल जैसे इसके नेम में ही है, सबके नेम में ही पता चल जाए। जैसे वायुमंडल में आपने वायु से रिलेटेड पढ़ा, ऐसे आपने जलमंडल में जल से रिलेटेड पढ़ा, नदियों झीलों इन सब के बारे में। अब स्थलमंडल में स्थल के बारे में पढ़ेंगे, मतलब कि स्थान, मतलब जो आपका भूमि है उसके बारे में। स्थलमंडल का गठन एक गर्म पदार्थ के रूप में 4.6 बिलियन वर्ष पहले हुआ था। लगभग 3.2 अरब साल पहले पृथ्वी काफ़ी ठंडी हो गई और अद्भुत घटना घटित हुई कि हमारे नक्षत्र पर जीवन की शुरुआत हुई। इट मीन्स कैसे इसकी शुरुआत हुई, जो स्थलमंडल है मतलब किस टाइप से जो पृथ्वी थी वो ठंडी है, रहने लायक कैसे स्थान बना इसके ऊपर, पृथ्वी के ऊपर, इसमें ये चीज़ बताई है। पृथ्वी की परपटी छः या सात किलोमीटर घनी और या मोटी है और महाद्वीप पर बटी हुई है। स्थल मंडल के 92 तत्वों में केवल आठ क्रिस्टल चट्टानें ही आम घटक है और इन घटकों में होती है। मतलब इसमें आपने ये, इसमें ये बताया कि पृथ्वी की जो परपटी है वो छः से सात किलोमीटर मोटी होती है और महाद्वीपों में भी बटी हुई है। जैसे आपके महासागर होते हैं, आपके जो सात महासागर हैं, वैसे आपके क्या हैं, आपके महाद्वीप भी हैं, है ना। मतलब जो आपके चार महासागर हैं, मेरे मुँह से सॉरी सात निकल गया था, वैसे आपके सात महाद्वीप भी हैं, जैसे वो आ गया प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, ये सब आपके क्या हैं, चार महासागर हैं। और आपके जो सात क्या हैं, महाद्वीप हैं। तो स्थल मंडल में आपके क्या जाता है, महाद्वीप आ जाते हैं, जो इसमें लिख भी रखा है, ठीक है। अब तो अब जैसे इसमें ना भी लिख बता भी रखा है कि जो स्थल मंडल के है ना 92 तत्वों में केवल आठ क्रिस्टल चट्टानें ही आम घटक है। इट मीन्स आठ इसमें देखा गया है। जैसे अब आपको इसमें बांट रखा है, जैसे आपका ये है फोर्टी सेवन परसेंट ऑक्सीजन होती है, ट्वेंटी एट परसेंट सिलिकॉन होती है, आठ परसेंट एल्युमिनियम होती है, पाँच परसेंट आयरन, जबकि जो सोडियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, कैल्शियम और प्रत्येक चार परसेंट निहित होती है। इट मीन इस टाइप के जो तत्व होते हैं वो क्या स्थल पे पाए जाते हैं, यही चीज़ इसके अंदर लिखा गया है। अब आपका जीवमंडल आ गया। जीवमंडल जीव जिसमें है, मतलब कि जीव जंतु इस टाइप से। तो यह पृथ्वी पर अपेक्षाकृत पतली परत है जिसमें ज़िंदगी मौजूद हो सकती है। इसमें हवा, पानी, चट्टानें, मिट्टी जो संरचनात्मक और कार्यात्मक पारिस्थितिक इकाइयों का गठन करती है, जिसे एक साथ विशाल वैश्विक जीवित रहने वाले प्रणाली के रूप में क्या जाना जा सकता है। इट मीन जो जिसमें क्या है, जीवन संभव है, जिसमें हवा, पानी, जल, चट्टानें, मतलब एक तरीके से जो भी मानव के जीवन के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है वो सब जीवमंडल के अंतर्गत आते हैं और इसे हमारी पृथ्वी के रूप में जाना जाता है। इस ढांचे के भीतर मोटे तौर पर इसी तरह के भूगोल और जलवायु की विशेषता के साथ साथ पौधों और पशुओं जीवन के समुदाय के विभिन्न जैव भौगोलिक स्थानों को सुविधाजन सुविधानुसार विभाजित किया जाता है। ये अलग अलग महाद्वीपों में होते हैं। जैसे इसमें आपको यही बता रखा है ना कि जैसे ये अलग अलग महाद्वीप में इनके भीतर छोटी छोटी जैव भौगोलिक इकाइयाँ संरचनात्मक अंतर के आधार पर पहचानी जा सकती हैं। मैं भी आपको इसको शॉर्ट में बताऊंगी। जैसे कि आपने देख लिया कि जो जीव मंडल है इसके अंदर हमारा जो जीवन निर्भर है, मतलब ज़िंदगी मौजूद होती है इसके अंदर। कैसे जो हवा, पानी हो गई, चट्टानें हो गई, मिट्टियाँ हो गई, जो हमारी एक तरीके से क्या करती हैं, हमें एक तरीके से जीवित रहने के लिए रहने वाले प्रणाली के रूप में इसको जाना जा सकता है। इसके अंदर आ, क्या होता है, इस तरह के इसी तरह के भूगोल और जलवायु की विशेषता के साथ साथ पौधों और पशु जीवन के समुदायों के विभिन्न जैव भौगोलिक स्थानों को सुविधा अनुसार विभाजित किया जाता है और ये अलग अलग महाद्वीपों में होते हैं। इनमें जो जैव मंडल है वो अलग अलग तरीके से होते हैं और इनके भीतर छोटी छोटी जैव भौगोलिक इकाइयाँ संरचनात्मक अंतर के आधार पर पहचानी जा सकती हैं और विशिष्ट जाने योग्य पारिस्थितिक तंत्र के कार्यात्मक पहलुओं के एक परिदृश्य के को एक विशिष्ट गुण प्रदान करते हैं। और इस पारिस्थितिक तंत्र को समझने के लिए एक सरलतम उदाहरण एक तालाब है। जैसे कि आप तालाब में देखते हैं तो क्या है, जो जीव जंतु होते हैं वो भी रहते हैं। इट मीन्स इसके अंदर क्या है, पूरा आवास है एक तरीके से, जो जीव क्या है रह सके। ये किसी भी अन्य पारिस्थितिक तंत्र की प्रकृति को समझने के लिए एक मॉडल के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है और मूल्यांकन करने के लिए समय परिवर्तन के साथ इसे किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में देखा जा सकता है। तो इसमें यही बात कही है कि ये बहुत ज़्यादा मतलब बेस्ट एग्जाम्पल है फॉर पारिस्थितिक तंत्र को समझाने के लिए। इसके अंदर क्या है, जीवन सब कुछ है, मतलब जो जैसे कि आप देखते हैं कि जो मछली होती है वो भी जल में ही रहती है, तालाब में ही रहती है, मतलब इस टाइप से में बातें कही गई हैं। अब नेक्स्ट आपका जैसे इसमें हमने देखा है स्थल मंडल को ही देख लेते हैं हम, और इसमें एग्जाम्पल छोटा सा मैंने दिखा है। इसमें है ना, मैंने जो आपको भी ऊपर बताए हैं ये चारों मंडल, जो आपके कौन कौन से हैं, स्थल मंडल और जल मंडल और कौन सा आपका है वायुमंडल और जैव मंडल, ये चार मंडल आपने पढ़े। अब इसी को हम मैंने ये आपको छोटी छोटी डेफिनेशन दे दी हैं या करके और करके, जैसे स्थलमंडल, अगर आपको मैं शॉर्ट में बताना चाहूँ कि पृथ्वी की पहाड़ी पर जिस पर महाद्वीप, महासागर, पेड़ पौधे इत्यादि पाए जाते हैं वे स्थलमंडल कहलाते हैं। जिस पे मतलब आप क्या देखते हैं, महासागर हो गए, पेड़ पौधे हो गए, जीव जंतु हो गए, जो भी रहते हैं स्थल पर ही तो रहते हैं, पेड़ पौधे ये सब क्या है स्थलमंडल के अंतर्गत आते हैं, मतलब स्थलमंडल कहलाती हैं। पृथ्वी के कुल भाग उनतीस भाग कैसा है, स्थल है, और जो इकहत्तर भाग है वो कैसा है, जल है। जैसे कि मैंने आपको ऊपर भी बताया था कि सेवेंटी वन परसेंट क्या है, जल है हमारी पृथ्वी पर। ऐसे ही आपका जो जलमंडल है वो क्या है, पृथ्वी का लगभग तीन चौथाई भाग जलमंडल का विस्तार है, जिसमें महासागर, सागर इत्यादि पाए जाते हैं। और पृथ्वी पर उपस्थित जल की कुल मात्रा 97.5 जल महासागरों में है जो खारा है, और बाकी बची हुई जल की मात्रा कैसी है, 2.5% ही कैसा है, मीठा है, मतलब बहुत छोटा हिस्सा है। मैंने आपको यही चीज़ें ऊपर बहुत एक्सप्लेन करके बताई थी। अब यहाँ पे क्या है, शॉर्टली मैं बता देती हूँ कि स्थल मंडल में आपके पेड़ पौधे, जीव जंतु जो भी आते हैं, महाद्वीप, महासागर, महा पेड़, ये सब क्या आ जाता है आपके जीव उसमें आ जाते हैं स्थल मंडल में। ऐसी जो जीव जलमंडल है इसके अंदर आपकी जो महासागर आ गए और जो नदियाँ, झील, ये सब आ जाती हैं आपकी। और ऐसे आपकी वायुमंडल है तो वायुमंडल में क्या आ जाता है, पृथ्वी के चारों ओर हजारों किलोमीटर की ऊंचाई तक फैले हुए गैसीय आवरण को क्या कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं। और वायुमंडल में क्या है, वायुमंडल का 97 भाग परसेंट भाग उनतीस किलोमीटर की ऊंचाई तक सीमित है। और वायुमंडल में अनेक प्रकार के गैस जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड इत्यादि पाए जाते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ चुका होगा कि मैंने आपको क्यों ये शॉर्ट वे में आपको मैंने बताने की कोशिश की है। ऐसे जो आपका जलमंडल, जैवमंडल है, पृथ्वी का वह क्षेत्र जहाँ जल, स्थल, वायु तीनों मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। इट मीन्स तीनों चीज़ें प्रोवाइड होनी चाहिए। जैसे आपने ऊपर भी एग्जाम्पल दिया तालाब, अब तालाब क्या है, इसमें जल भी है, स्थल भी है, वायु भी है, ऑल ओवर थिंग्स इसमें देखा गया है, और उसे जैवमंडल कहते हैं। जैवमंडल पृथ्वी पर लगभग सभी जगह होता है, जैसे स्थल पर मनुष्य होते हैं और जंतु होते हैं, ठीक है, और जो जल में मछलियाँ और मेंढक होते हैं, और वायु में कौन होता है, पक्षी होते हैं। तो जैव मंडल के अंदर ये तीनों चीज़ें आ जाती हैं। जो मैंने आपको इतना ऊपर मैंने आपको इतना एक्सप्लेन करके दे रखा है, तो मैंने इसलिए दे रखा है कि आप इसको पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इस टाइप से लिखेंगे। जैसे इसमें लिखा भी था कि इसमें हवा, पानी, चट्टानें, मिट्टी जो संरचनात्मक और कार्यात्मक परिस्थितिक इकाइयों का गठन करती हैं। तो इसके अंदर आपकी सारी चीज़ें आ जाती हैं। जल वो हो गया आपका क्या चीज़, जैव मंडल हो जाता है, जिसके अंदर आपका जल, स्थल और वायु तीनों मिलकर क्या करती है, जीवन को संभव बनाती हैं। और मैंने आपको एग्जाम्पल भी दे दिया कि स्थल पर मनुष्य और जंतु रहते हैं, और जल में मछलियाँ और मेंढक रहते हैं, और ऐसे वायु में आपके पक्षी रहते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं पर्यावरण के प्रकार, क्योंकि आपसे क्या क्या पूछा था कि पर्यावरण का अर्थ क्या है, पर्यावरण के घटक क्या है, और फिर पर्यावरण घटक पूछा था और पर्यावरण का फिर प्रकार के बारे में पूछा था। तो अब हम इसके प्रकार को देखते हैं। तो इसमें जैसे लिख रखा है कि पर्यावरण के मुख्य तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। मेन हमने तीन प्रकारों को लेकर कर रखा है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक आपका आ जाता है प्राकृतिक पर्यावरण। अब इसमें क्या होता है कि वैसा पर्यावरण जो प्रकृति से मिलता है उसे प्राकृतिक पर्यावरण कहते हैं। जैसे सिर्फ नेम से पता चला है, जो चीज़ हमें नेचर से मिलती है उसको हमने प्राकृतिक पर्यावरण कहते हैं। जैसे कि जिस तालाब में मछलियाँ रहती हैं तो उसका प्राकृतिक पर्यावरण वह तालाब होता है, क्योंकि वो क्या है, उसको नेचर से मिला है। उसको जो तालाब है वो कैसा है, वो हमें प्रकृति से ही मिल रखा है, क्योंकि बारिश होती है, वर्षा होती है और क्या हो जाता है, तालाब बन जाते हैं, है ना। तो इसलिए इसको क्या कहा है कि ये प्राकृतिक पर्यावरण के अंदर आता है। तालाब में रहने वाले अन्य जीव जैसे कीड़े, मेंढक और अन्य जीव उस मछली के लिए भोजन हो सकते हैं। इस तरह से उस मछली को उस तालाब में जीने के लिए सभी सुविधाएँ क्या होती है, प्राप्त होंगी और वह उसका पर्यावरण होगी। क्योंकि जो मछली होती है उसको जो कीड़े ये सब जो छोटे छोटे जो होते हैं जीव जंतु होते हैं उनको वहाँ पे वो चीज़ें मिल जाती हैं एज अ भोजन के, मतलब फूड के रूप में उसको वहाँ पे ये चीज़ें प्रोवाइड होती हैं। और प्लस जो तालाब होता है वो उसके रहने के लिए घर के तौर पर आप ले लीजिए तो वो उसके लिए क्या है, वो प्राकृतिक पर्यावरण है। जो चीज़ क्या होती है पर वो नेचर से प्रोवाइड होती है, उसी को हमने क्या कहा है, प्राकृतिक पर्यावरण कहा है। नेक्स्ट हो जाता है आपका मानव निर्मित पर्यावरण। अब इसके अंदर क्या है, वैसे पर्यावरण जो इंसानों द्वारा बनाया जाए, जैसे खेत हो गए, शहर हो गए, गाँव हो गए, घर हो गया, कस्बा हो गया, बांध हो गया इत्यादि, ये सब क्या है, मानव निर्मित, मानव ने निर्मित किया है। तो इसलिए इसको क्या कहा है, मानव निर्मित पर्यावरण कहा है। उदाहरण के लिए हम इंसान अपने द्वारा बनाए गए घरों में रहते हैं, ये भी आपका क्या है, मानव निर्मित ही है। जो हमारा पर्यावरण होता है जिसमें क्योंकि हम उसके अंदर रहते हैं, लेकिन यह पर्यावरण प्रकृति नहीं होता क्योंकि इसे इंसानों द्वारा बनाया जाता है। तो इस टाइप के पर्यावरण को क्या कहते हैं, मानव निर्मित पर्यावरण कहते हैं। नेक्स्ट है आपका थर्ड, जो इसको अब ये पॉइंट भी देख लीजिए कि इंसानों द्वारा बनाया गया पर्यावरण अधिक मात्रा में पदार्थ और ऊर्जा का उपयोग करता है और इसके लिए देख रेख, निगरानी और प्रबंधन की आवश्यकता भी होती है। क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं जो घर है, अगर घर बना दिया या खेत है तो खेत बना दिया या घर है तो इसकी बहुत ज़्यादा क्या निगरानी भी करनी पड़ती है, देख रेख भी करनी पड़ती है, इसका प्रबंधन भी करना पड़ता है और इसको बनाने के लिए बहुत ज़्यादा पदार्थ और ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो इसलिए ये कहा, क्या कहा है, मानव निर्मित पर्यावरण। थर्ड आपका आ जाता है मानव संशोधित पर्यावरण। अब मानव संशोधित पर्यावरण बहुत अच्छे से समझना।
वैसा पर्यावरण जिसे इंसान प्राकृतिक पर्यावरण से संशोधन करके बनाता है, उसे मानव संशोधित पर्यावरण कहते हैं। एग्जाम्पल मैंने इसमें लिख रखा है कि नदी के जल को हम सीधी नहीं पी, सीधे नहीं पीते हैं, बल्कि उसे पानी के लिए हम पहले उसका शोधन करते हैं। इट मीन्स क्या है, वो है प्रकृति ने दिया है, पर प्रकृति से ही हम उस पानी को क्या बना रहे हैं, उसको हम पीने योग्य बना रहे हैं। तो वो क्या हो गया, प्रकृति के साथ मानव ने भी उसको क्या करा, बनाया है। तो इसलिए उसको क्या कहा है, मानव संशोधित पर्यावरण। कि इट मीन्स मानव द्वारा उस जो पर्यावरण, जो प्राकृतिक पर्यावरण होता है, प्राकृतिक जो पर्यावरण होता है उसमें संशोधन करके जो मानव क्या करता है, उसको बनाता है, उसको वो करता है, उसका संशोधन करके उसको अच्छे से ढालता है उस चीज़ में, उसको फिर यूज़ करता है। तो उसको इसलिए हमने क्या कहा है, मानव संशोधित पर्यावरण कहा है। जैसे कि मैंने आपको इसमें एग्जांपल भी दिया कि हम पीने का जो पानी होता है वो हमें सीधे प्रोवाइड नहीं होता, इसके लिए मानव ने कुछ एफर्ट्स किए होते हैं। जैसे कि आप क्लोरीन की गोलियाँ सुनते हैं कि अगर मतलब गंदा पानी होता है, अगर क्लोरीन की गोलियाँ उसमें डाल दी जाती हैं तो वो कैसा हो जाता है, वो स्वच्छ पानी हो जाता है, मतलब कि पीने योग्य पानी कहलाने लग जाता है। तो यही चीज़ है कि उसको मानव ने क्या किया है, जो प्रकृति ने उसे प्रोवाइड करवाई है उसी में क्या कर रहा है, वो संशोधन करके उसे क्या कर रहा है, मनुष्य के उपयोगी बना रहा है। अब आपने देख, और इस तरह से नदी नदी का पानी तो प्रकृति है, लेकिन उसमें मानव द्वारा निर्मित किए गए जिससे वह मानव संशोधित पर्यावरण के अंतर्गत आता है। तो आप समझ चुके हैं। और इसके अलावा बगीचे, अभ्यारण्य हो गया इत्यादि भी मानव संशोधित पर्यावरण के प्रकार हैं। क्योंकि बगीचे भी क्या करता है, मानव है नेचर की वो चीज़, मतलब नेचर के द्वारा ही पेड़ पौधे ये सब बाग बगीचे हैं, परंतु उसकी देख रेख, उसका संशोधन करके उसको सजाता है। उस जैसे अभ्यारण्य हो गया, अभ्यारण्य के अभ्यारण्य के अंदर वो जानवरों को क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है। तो ये क्यों कर रहा है, मानव ही तो कर रहा है ना, पर वो क्या कर रहा है, प्राकृतिक चीज़ों में अपना संशोधन करके, मतलब मानव उसमें संशोधन करके उसको निर्मित करके उसको इंसान के प्रयोग के लायक बनाकर और उसको क्या कर रहा है, मानव निर्मित संशोधन, इसलिए इसको कहा गया है। तो आपने देख लिया कि क्या होता है मानव निर्मित संशोधन। तो आई होप आपको समझ में आ गया आ गया होगा कि जो मानव पर्यावरण के जो प्रकार है वो तीन टाइप से हैं। एक तो आपका क्या हो गया प्राकृतिक, दूसरा आपका क्या हो गया मानव निर्मित, और तीसरा मानव संशोधित। ठीक है, तो आपने देख लिया। थोड़ी डिस्टर्बेंस हो जा रही है, आप इसको नेगलेक्ट कर लेना, ठीक है। अब जो नेक्स्ट क्लास होगी ना वो आपकी वो क्लास थर्ड होगी, जिसमें मैंने आपको इन सभी क्वेश्चनों के आंसर मतलब एक तरीके से प्रोवाइड करूँगी कि इसका आपको आंसर क्या लिखना होगा। तो आप अगर मैंने जो आंसर को मैं प्रोवाइड करवाऊँगी ना वो इन सभी क्वेश्चनों को एक तरीके से सेटिस्फाई करेगा। तो आप नेक्स्ट क्लास देखना ना भूलें। और अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी प्रॉब्लम होती है, मतलब कोई भी टर्म समझ ना आई हो कि जैवमंडल क्या होता है या कुछ भी, जैसे जैवमंडल तो मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया क्योंकि मुझे डाउट हो रहा था कि कई बच्चों को ना समझ में आए, इसलिए मैंने ये चीज़ें अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर दी कि जल, स्थल और वायु, जहाँ पे तीनों एक तरीके से क्या करती है, जीवन को संभव बनाती है, उसी को हमने क्या कहा है, जैवमंडल का है। तो आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम रहती है तो आप मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, तो मैं आपको उसमें एक्सप्लेन करके आपको मैं अच्छे से बता दूँगी।
तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। और हाँ, अपने फ्रेंड्स को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि उनकी भी हेल्प हो जाए। उनको भी अगर कोई प्रॉब्लम हो रही होगी इस सब्जेक्ट में तो उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी, क्योंकि मैं इसको इस तरीके से करवा रही हूँ कि आपकी यूनिट फर्स्ट से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बन सकता है या उससे रिलेटेड जो भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो वो साथ ही साथ आपके कवर होता जाए। अब मैं ऐसी आपका जो क्लास थर्ड है वो शायद आपकी यूनिट थर्ड के ऊपर डिपेंड होकर आएगी, तो आप उसको देखना ना भूलें। और हाँ, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना कर लेना, क्योंकि बच्चे वीडियोस तो देख लेते हैं, कमेंट भी करते हैं और लाइक्स भी करते हैं। बहुत अच्छे मुझे पॉजिटिव कमेंट देखने को मिलते हैं अपनी जितने भी मेरे कमेंट सेक्शन होते हैं, और तो मुझे बहुत खुशी भी होती है देखकर। परंतु कई बच्चे क्या करते हैं, सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, क्योंकि क्या होता है ना कि हम वो वीडियोस तो देख लेते हैं और हेल्पफुल भी लगती हैं और हम उसको पर सब्सक्राइब नहीं कर पाते हैं। तो आप इसका बहुत ध्यान रखा करें, क्योंकि उससे भी मुझे थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिलता है कि हाँ, बच्चों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो का एंड तक देखने के लिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।